आज मैं लेकर आई हूँ ताज़े हरे मटर की दाल की रेसिपी, जो बहुत ही स्वादिष्ट होता है खाने में। आप इसे एक बार बनाकर खाएँगे ना तो अपनी उंगलियाँ चाटे बगैर रह नहीं पाएँगे। और इस स्वादिष्ट दाल को मैं बहुत ही आसान सा तरीका बताऊँगी बनाने का, जिसे आप बिना मटर को पीसे इस दाल को बनाकर तैयार कर सकते हैं। ये बहुत ही आसान सा रेसिपी है, रेसिपी को पूरा देखिएगा। Hello everyone, welcome back to my channel. चलिए रेसिपी शुरू करते हैं। तो देखिए, ये मैंने ले लिया है ताज़े हरे मटर एक कप। ग्राम्स में ये 250 ग्राम्स है। अब यहाँ पे लेंगे एक प्रेशर कुकर और सारे मटर को इस कुकर में डालेंगे। साथ ही यहाँ पे मैं ले रही हूँ एक मीडियम साइज़ के प्याज, जिसे मैंने रफली चॉप किया है, उसे भी डाल देंगे। एक बड़ी साइज़ का टमाटर, उसे भी मैंने रफली चॉप किया है, उसे भी ऐड करेंगे इसी मटर के साथ। चार हरी मिर्च को मैंने बीच से कट करके लिया है। अब यहाँ पे मिर्च डालने के बाद मैं डाल रही हूँ सात से आठ कलियाँ लहसुन की। लहसुन का टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है मटर के दाल में। अब यहाँ पे मैं डाल रही हूँ टेस्ट के अनुसार नमक और दो कप पानी। पानी की मात्रा ज़्यादा नहीं करनी है, दो कप से ज़्यादा पानी नहीं डालेंगे। अगर ज़रूरत पड़ेगा तो हम बाद में पानी का यूज कर सकते हैं। अब कुकर का लीड बंद करके हम तीन से चार बिसल आने तक गैस पे रखेंगे। तीन बिसल हो चुके हैं। मैं कुकर को अब गैस से उतार कर नीचे रखूंगी और प्रेशर अपने आप ही निकलने दिया था, उसके बाद ढक्कन खोलकर चेक करेंगे। तो ये मटर और जितने Ingredients इसमें ऐड किए थे सभी अच्छे से पक चुके हैं, सभी एकदम सॉफ्ट हो चुका है। अब यहाँ पे हम एक घोटनी लेंगे जिससे दाल वगैरह घोटते हैं। वैसे तो ये लकड़ी का ज़्यादा अच्छा होता है, लेकिन मेरे पास यही है तो मैं इसी से घोट लेती हूँ। तो मटर को अच्छे से घोटने के बाद ये पूरी तरह से दाल जैसा बनकर तैयार हो गया है। तो देखिए एकदम अच्छे से इसकी कंसिस्टेंसी देखिए, परफेक्ट दाल जैसी बनकर तैयार हो चुकी है। और मटर को भी हमें पीसने की ज़रूरत नहीं पड़ी, इसे हम ढक कर रखेंगे साइड में। गैस पे मैंने कढ़ाई रख दिया है, दो बड़े चम्मच मैंने सरसों का तेल डाला है। तेल गर्म होने के बाद मैंने एक छोटी चम्मच जीरा ऐड किया है, इसमें दो पिंच Hing ऐड करेंगे। तीन सूखी लाल मिर्च को मैंने तोड़ लिया है, उसे भी डाल देंगे। अब इसे हम सौटे कर लेते हैं पहले। अब यहाँ पे मैं डाल रही हूँ एक मीडियम साइज़ के प्याज, जिसे मैंने एकदम लंबाई में कट किया है, एकदम बारीक कट किया है इसे। और सुनहरा कलर होने तक प्याज को भुनेंगे। हल्का सुनहरा कलर आने के बाद कुछ चीज़ें और ऐड करेंगे। तो यहाँ पे देखिए प्याज में अच्छे से सुनहरा कलर आ चुका है। अब मैं डाल रही हूँ बारीक चॉप किया हुआ लहसुन। यहाँ पे मैंने चार से पाँच कलियाँ लहसुन और ऐड की है। साथ ही मैं ऐड कर रही हूँ एक इंच अदरक, जिसको मैंने लंबाई में ही कट करके डाला है।
अब इसे हम गोल्डन ब्राउन होने तक भुनेंगे। तो देखिए अच्छे से गोल्डन कलर आ चुका है प्याज, लहसुन और अदरक में। अब यहाँ पे मैं थोड़ी सी प्याज निकाल रही हूँ, जिसको मैं बाद में यूज करूँगी दाल को सर्व करते समय गार्निशिंग के लिए। ये पूरी तरह से ऑप्शनल है, आप चाहे तो निकाल सकते हैं, अदरवाइज इसे स्किप करें। उसके बाद मैं फ्लेम को कर दूँगी ऑफ, गैस को ऑफ कर देंगे पूरी तरह से, क्योंकि तेल जो है बहुत ही तेज़ गर्म है। और सूखे मसाले ऐड करेंगे। तो यहाँ पे मैं आधा छोटी चम्मच हल्दी पाउडर, एक छोटी चम्मच धनिया पाउडर डालकर अच्छे से मिक्स करेंगे। दो तीन सेकेंड के बाद इसमें डाल देंगे red chilli powder. Red chilli powder बाद में ऐड करेंगे जिससे कि जले नहीं। अब अच्छे से मिक्स करेंगे। गैस हमारा अभी भी ऑफ है तो अभी ऑन कर देती हूँ मैं गैस को और फ्लेम को मैं लो पे रखूँगी। देखिए कुछ सेकंड बाद ये बहुत अच्छे से मसाले भूनकर तैयार हो गए हैं। अब यहाँ पे हम दाल ऐड करेंगे। दाल को अच्छे से मिक्स करेंगे इसमें। अच्छा, इसे हम दाल भी कह सकते हैं या फिर हमारे तरफ तो इसे मटर का झोर कहते हैं और कुछ लोग इसे मटर की करी भी कहते हैं। आप इसे क्या कहते हैं कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। तो दाल को अच्छे से मिक्स करने के बाद यहाँ पे मैं डाल रही हूँ आधा छोटी चम्मच गरम मसाला पाउडर और एक छोटी चम्मच कस्तूरी मेथी, जिसको मैंने भून के रखा था। भुनी हुई कस्तूरी मेथी डालने से बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है। अच्छे से मिक्स करेंगे दाल को और लीड बंद करके तीन से चार मिनट के लिए पकने देंगे मीडियम टू लो फ्लेम पे। ये देखिए चार मिनट हो चुके हैं। बहुत अच्छे से दाल गाढ़ी हो चुकी है और जो थोड़े ज़्यादा मटर दिख रहे हैं बड़े-बड़े, तो उसे हम दबाते हुए मिक्स करते जाएंगे। तो ये देखिए थोड़ी देर में ये मैंने बहुत अच्छे से मिक्स कर दिया है और ये हमारा परफेक्ट ताज़े हरे मटर की दाल बनकर तैयार है। ये बहुत बहुत ज़्यादा टेस्टी लगता है गाइस, तो ज़रूर ट्राई कीजिएगा इस रेसिपी को। अब गैस को करते हैं ऑफ। अब यहाँ पे मैं डाल रही हूँ थोड़ी सी हरी धनिया। इसे मिक्स करेंगे और लीड बंद करके एक मिनट के लिए छोड़ देंगे। एक मिनट के बाद हम सर्व करेंगे, जिससे इसका सारा फ्लेवर दाल के अंदर आ जाएगा हरी धनिया की। अब यहाँ पे सर्विंग बॉल में दाल को सर्व कीजिए। तो देखिए कितनी अच्छी टेस्टी दाल बनकर तैयार है। ये रेसिपी आपको कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। अब जो हमने निकाल के रखे थे प्याज और मिर्च, उससे हम गार्निश करेंगे दाल को। तो देखिए यहाँ पे मैं इसीलिए मैंने निकाला था, तो गार्निश कर देते, कितना अच्छा दिख रहा है। ये हमारा परफेक्ट ताज़े हरे मटर की दाल बनकर तैयार है। इसे हम सर्व करेंगे स्टीम राइस के साथ, भात के साथ। तो हमारे तरफ इसे कहा जाता है झोर भात। झोर भात बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है। मटर के सीज़न में ये झोर भात हर घर में बनाया जाता है। तो आपको ये रेसिपी कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। रेसिपी पसंद आए तो लाइक शेयर कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल।